छात्र छात्राओं, आज हम अपने BA part 1st के पहले पेपर प्राचीन भारत के इतिहास के अंतर्गत मौर्य काल के बारे में बात कर रहे हैं। हमने अपने पिछले लेक्चर्स में इस बात पर बातचीत की थी कि मौर्य साम्राज्य के इतिहास को जानने के लिए जो स्रोत हैं वो किस प्रकार से सहायक हैं और कौन-कौन से स्रोत हैं जिनमें पुरातात्विक और साहित्यिक स्रोत रहे हैं, तो उनके माध्यम से किस प्रकार से मौर्य काल के बारे में हमें महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। आज हम बात करेंगे मौर्य साम्राज्य के, मौर्य वंश के प्रमुख शासकों के बारे में। प्राचीन भारतीय इतिहास के अंदर सबसे पहले साम्राज्य की स्थापना मौर्य वंश के द्वारा की गई। इससे पहले मगध में राज्य की स्थापना शुरू हो गई थी। मगध एक शक्तिशाली राज्य बन गया था, किंतु राज्य के इतर एक बृहत्तर भारत का, एक, एक संगठित अखंड भारत का निर्माण मौर्य काल के अंतर्गत किया गया। मौर्य राजवंश प्राचीन भारत का सबसे शक्तिशाली राजवंश था और तकरीबन 137 वर्ष तक मौर्य वंश ने भारत पर शासन किया। इस वंश के साम्राज्य की स्थापना का श्रेय चंद्रगुप्त मौर्य और उनके प्रमुख अमात्य सलाहकार चाणक्य, जिन्हें कौटिल्य भी कहा जाता है, को दिया जाता है। मगध का राज्य आधुनिक बिहार में और आधुनिक बिहार और बंगाल की जो सीमा है वहाँ पर गंगा के मैदान के अंतर्गत है और इसकी पूर्व में राजधानी राजगृह और गिरिव्रज थी और बाद में इसकी राजधानी पाटलिपुत्र, जिसे आज बिहार की राजधानी पटना के नाम से जाना जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य ने इस शासन की नींव दो सौ, तीन सौ बाईस ईसा पूर्व के आसपास रखी थी और इसे तेजी से विस्तृत करके साम्राज्य के रूप में इसे परिवर्तित किया गया। उस समय के खंड-खंड भारत को चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य ने अखंड भारत को निर्मित करने में दोनों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। चंद्रगुप्त मौर्य से पहले सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था और यहाँ के खंड-खंड भारत के क्षेत्रीय शासन का लाभ उठाकर उसने कुछ सीमावर्ती इलाकों को जीता भी था, किंतु सिकंदर के जाने के बाद चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य ने मिलकर के एक शक्तिशाली सेना की स्थापना की। छोटे-छोटे शासकों, राज्यों को अपने क्षेत्रीय राज्यों को अपने साथ मिलाया और इस प्रकार से एक वृहत साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की गई। इसी मौर्य वंश के अंतर्गत सम्राट अशोक रहा, जिसे मौर्य साम्राज्य का ही नहीं, भारतीय इतिहास का ही नहीं, बल्कि विश्व के भी महानतम शासकों में से एक माना जाता है और इसीलिए उसको अशोक महान भी कहा जाता है। क्योंकि अशोक के द्वारा जिस प्रकार का कार्य किया गया, जिस प्रकार की राजनीतिक व्यवस्थाएँ उसके द्वारा की गई, जिस प्रकार से उसने युद्ध नीति का परित्याग करके धर्म विजय की नीति को स्थापित किया, उसके उस प्रकार और एक बृहत्तर भारत का निर्माण किया, एक शक्तिशाली साम्राज्य का निर्माण किया जो कि भारत की सीमा ही नहीं बल्कि भारत की सीमा के बाहर भी पहुँचा। तो इस प्रकार से अशोक ने जो किया उस प्रकार का शासन किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा नहीं किया गया। अब हम बात करते हैं मौर्य शासकों के प्रमुख शासक कौन-कौन से रहे। सबसे ज़्यादा शक्तिशाली तीन ही शासक रहे, चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा बिंदुसार और उसके बाद अशोक, अशोक के बाद कुणाल, दशरथ, संप्रति, शालिसुक, देववर्मन, शत शतधन्वन और लास्ट में बृहदत्त हुआ। इसी बृहदत्त की की हत्या कर पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की नींव रख दी थी। कुल मिला के इन दस शासकों ने एक सौ सैंतीस वर्ष शासन किया, जिनमें चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा 24 वर्ष, बिंदुसार के द्वारा 28 वर्ष और अशोक के द्वारा 27 वर्ष तक भारत पर शासन किया गया। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने गुरु, अपने मार्गदर्शक चाणक्य के निर्देशन में, चाणक्य के मार्गदर्शन में, चाणक्य की सहायता से नंद वंश का नाश किया, घनानंद की हत्या कर मौर्य वंश की नींव रखी और इस प्रकार से नंदों को पराजित करके चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। एक तरीके से कहा जाए तो यह साम्राज्य गणतंत्र पर राजतंत्र की विजय थी। गणतंत्रात्मक व्यवस्थाओं को हराकर राजतंत्रात्मक व्यवस्था स्थापित की गई और राजत्व के दैवीय सिद्धांत को यानी शक्तिशाली निरंकुश शासक के सिद्धांत की स्थापना इस साम्राज्य के द्वारा की गई। चाणक्य ने अपनी पुत्र, अपनी पुस्तक अर्थशास्त्र के माध्यम से प्रशासन को की व्यवस्थाओं को स्थापित करने का प्रयास किया और एक उच्च कोटि की प्रशासनिक व्यवस्था, एक अखंड भारत की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की गई। एक तरीके से अगर हम देखें तो एक भारत के या जिसे हम जम्बू द्वीप कह सकते हैं, उसके विशाल भूभाग पर चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा एक साम्राज्य की स्थापना की गई और इस साम्राज्य के अंदर आगे विकास अशोक के द्वारा किया गया। चंद्रगुप्त मौर्य के जन्म के बारे में, उसके वंश के बारे में परस्पर विरोधी विचार मिलते हैं। कुछ इतिहासकार उसे क्षत्रिय मानते हैं, मौर्य वंशीय क्षत्रिय मानते हैं और यह मानते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य वंशीय क्षत्रिय पिता की संतान था और उसके पिता की युद्ध भूमि में मृत्यु हो गई थी और इसलिए उसकी माँ उसे लेकर पाटलिपुत्र में आई। वहाँ उसका पालन पोषण एक गोपालक के द्वारा हुआ और बालक के रूप में ही चाणक्य ने जब उसकी योग्यता का परिचय लगाया तो उसे एक हज़ार कार्षापण में खरीद कर तक्षशिला भेज उसे सभी विद्याओं में निपुण बनाया और उसके बाद <clears throat> चंद्रगुप्त को इतना शक्तिशाली बनाया कि उसने पूरे भारत की राजनीतिक, खराब राजनीतिक स्थिति का लाभ उठाकर एक सेना तैयार की और संपूर्ण सिंध, पंजाब व उसके पश्चात मौर्य, मगध पर अधिकार कर एक विशाल साम्राज्य की स्थापना उसके द्वारा की गई। कुछ इतिहासकार चंद्रगुप्त मौर्य को शूद्र वंश का मानते हैं और इसी, इस तरीके से चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में ये एक मतभेद है, किंतु चंद्रगुप्त एक मौर्य वंश का क्षत्रिय था, इसके बारे में अधिकांश इतिहासकार अपने आप को एक मत पाते हैं। सिकंदर की मृत्यु 323 ईसा पूर्व में हो गई थी और उस समय तक उसके द्वारा पंजाब और सिंध का जो सीमावर्ती इलाका है वहाँ पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया था, कर लिया गया था। इसी बीच उसके जो क्षत्रप था फिलिप, उसकी हत्या कर दी गई, जिसकी वजह से राजनीतिक स्थिति बड़ी खराब हुई और चंद्रगुप्त सिकंदर की मृत्यु के बाद उसका खुद का शासन भी दो क्षत्रपों के बीच में बट गया, सेल्यूकस के उसमें, और सेल्यूकस के अधिकार में भारत आया। सेल्यूकस भारत पर अधिकार करना चाहता था और ऐसे में चंद्रगुप्त मौर्य का उसके साथ में सामना हुआ और चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को पराजित करके भारत के एक बड़े हिस्से पर और भारत के बाहर का जो बृहत्तर भारत था, उसके ऊपर अपना अधिकार स्थापित किया। चंद्रगुप्त मौर्य ने सबसे पहले पंजाब और सिंध को जीता, उसके बाद मगध पर आक्रमण किया और मगध के माध्यम से जब उसे एक विशाल साम्राज्य मिला, तब उसने सिकंदर की मृत्यु के बाद सेल्यूकस से युद्ध किया। सेल्यूकस ने 305 ईसा पूर्व में भारत पर चढ़ाई की थी। चंद्रगुप्त ने पश्चिमोत्तर भारत में सेल्यूकस निकेटर को पराजित कर हेरात, कंधार, मकरान और काबुल के भूभाग को अपने क्षेत्र में मिला लिया और सेल्यूकस के साथ में मित्रता करते हुए सेल्यूकस की पुत्री हेलेना से विवाह कर वैवाहिक संबंध स्थापित कर यूनानियों और मौर्यों के बीच में एक समझौता कर शांतिपूर्ण स्थिति को स्थापित किया। चंद्रगुप्त ने उसके बाद अपने साम्राज्य को जीतने के लिए सौराष्ट्र पर आक्रमण किया और सौराष्ट्र को जीतकर उस पर अपना प्रत्यक्ष शासन स्थापित किया। 150 ईसा पूर्व के गिरनार अभिलेख से हमें इसका, इसकी जानकारी मिलती है कि चंद्रगुप्त मौर्य के का जो राज्यपाल था पुष्यगुप्त वैश्य, उसने सुदर्शन झील का निर्माण करवाया। दक्षिण में भी चंद्रगुप्त मौर्य ने उत्तर कर्नाटक पर विजय हासिल की। इस प्रकार चंद्रगुप्त मौर्य के विशाल साम्राज्य में काबुल, हेरात, कंधार, बलूचिस्तान, पंजाब, गंगा यमुना का मैदान, बिहार, बंगाल, गुजरात तथा विंध्य और कश्मीर के भूभाग शामिल थे। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने साम्राज्य का उत्तर पश्चिम में ईरान से लेकर पूर्व में बंगाल, उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में उत्तर कर, उत्तरी कर्नाटक तक अपने साम्राज्य का विस्तार किया। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने शासन के अंतिम काल में जैन धर्म को स्वीकार किया और जैन मुनि भद्रबाहु के साथ वे श्रावण बेल श्रावण बेलगोला चले गए, जहाँ दो सौ अठानवे ईसा पूर्व में संलेखना उपवास द्वारा चंद्रगुप्त ने अपने शरीर का त्याग कर दिया। चंद्रगुप्त के बाद उसका बेटा बिंदुसार गद्दी पर बैठा और उसने अपने पिता के साम्राज्य में वृद्धि तो नहीं की, किंतु उसने अपने पिता के साम्राज्य को स्था, स्थायी बनाए रखा। उसके शासनकाल में तक्षशिला में दो विद्रोह हुए।
जिसको पहली बार उसके पुत्र सुसीम और दूसरी बार अशोक के द्वारा दबाया गया और बिंदुसार के समय में भारत का पश्चिमी एशिया से बहुत अच्छा व्यापारिक संबंध था। बिंदुसार के दरबार में सीरिया के राजा एंटियोकस के का जो राजदूत डायमाइकस नामक राजदूत था, वो यहाँ आया था। और राजा टॉलमी के काल में <clears throat> डायनोसियस नामक राजदूत भी मौर्य दरबार में बिंदुसार के काल में आया था। <clears throat> Bindusara के बाद उसका पुत्र अशोक गद्दी पर बैठा। हालाँकि अशोक गद्दी का स्वाभाविक उत्तराधिकारी नहीं था। बिंदुसार का बड़ा पुत्र गुद्दी, गद्दी का उत्तराधिकारी था, लेकिन अशोक ने अपनी योग्यता के बलबूते पर राज, सुसीम को पराजित करके मौर्य मगध की गद्दी को प्राप्त किया। और अशोक ने अपने शासनकाल में सिर्फ़ एक युद्ध लड़ा, जो कि कलिंग का युद्ध कहलाता है। उस युद्ध में हुई भीषण हिंसा को देख करके अशोक का मन द्रवित हुआ और अशोक ने उसके पश्चात युद्ध की नीति का परित्याग कर धम्म विजय के माध्यम से साम्राज्य विस्तार करने की नीति को अपनाया। उसके द्वारा बौद्ध धर्म को स्वीकार किया गया और उसने न सिर्फ़ भारत, बल्कि भारत के बाहर श्रीलंका, जावा, सुमात्रा, कंबुज और मलय में भी भारतीय साम्राज्य का विस्तार किया और इस प्रकार से एक शक्तिशाली साम्राज्य की स्थापना अशोक के द्वारा की गई।